जय हिंद किसान भाइयों, आप सभी किसान भाइयों का Aaj ka Kisan चैनल पर हार्दिक स्वागत, वंदन, अभिनंदन है। और जो किसान पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं वो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं आगे भी ऐसे वीडियो आपके लिए लाता रहूं। किसान भाइयों, आज इंदौर मंडी की पूरी रिपोर्ट आ चुकी है। इंदौर मंडी में आज बहुत उलटफेर हमें देखने को मिल रहा है। आज जो तूफानी आवक बनी हुई है इंदौर मंडी में, बहुत खतरनाक आवक बनी हुई है। कल जो डेढ़ लाख कट्टे की आवक थी, आज उससे कहीं ज़्यादा आवक आई है इंदौर मंडी में। उस वजह से इंदौर मंडी आज नीलामी नहीं हो पाई है। उसकी दो कारण हैं। एक पहला कारण यह है कि आवकों की वजह से वाहन नहीं निकल पाए, वाहन खाली भी नहीं हो पाए और कुछ वाहन अभी भी मंडी में फंसे हुए हैं, उस वजह से नीलामी नहीं हुई। दूसरी वजह यह है कि हिमालयों ने हड़ताल कर दी। हिमालयों की हड़ताल की वजह से भी नीलामी एक बजे तक नहीं हो पाई है। अब आगे भी होने की संभावना बहुत बहुत कम है। अब शायद मंडी नीलामी नहीं हो पाएगी। किसान भाइयों, हमें इस तरह से अगर जो आवक बढ़ाएंगे तो उसमें कुछ ना कुछ घाटा हमारा ही है, क्योंकि आवक को बढ़ने के कारण व्यापारी भाव सही नहीं लगा पाते हैं और उसका खामियाजा हमें भुगतना पड़ता है। इसलिए हमें हमारे माल को धीरे-धीरे करके निकालना है, एक साथ कभी भी नहीं निकालना है कि हमने सौ कट्टे दो सौ कट्टे आज ही छांट लिए और आज ही मंडी पहुंचा दिए, क्योंकि भाव अब उतरने की गुंजाइश बहुत कम है। भाव नहीं उतरेगा। अगर जो कल डेढ़ लाख कट्टे की आवक होने के बावजूद भी अगर जो भाव नहीं उतरा तो इसका मुख्य कारण है कि आगे लेवाली बहुत मजबूत बनी हुई है और भाव कहीं नहीं जाने वाला है। इसलिए हमें धैर्य और विवेक से काम लेना है। हम हमारे माल को थोड़ा-थोड़ा करके हमें निकालना है, कभी भी एक साथ नहीं निकालना है। आगे और भाव बढ़ने की गुंजाइश है। कल जैसे कि शाजापुर मंडी में प्याज पैंतीस रुपये तक बिका और दिल्ली के आज़ादपुर मंडी में प्याज चालीस रुपये पार हो चुका है, क्योंकि अब निर्यात पूरी तरह खुल चुका है और जिस तरह महाराष्ट्र का प्याज खराब होता जा रहा है, अलवर साइड में प्याज में जलेबी रोग आ रहा है, उस तरह से भाव उतरने की गुंजाइश बहुत कम है। इसलिए हमें हमेशा एक बात ध्यान रखना है कि हमारे माल को अब थोड़ा-थोड़ा करके हमें निकालना है ताकि मंडी में भी आवक सीमित मात्रा में बनी रहे और हमें हमारी फसल का सही दाम मिल सके। और किसान भाइयों, आप अगर जो मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर जो आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।